Hello, good morning all of you. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं, आप स्टडी को एंजॉय भी कर रहे हैं और जो भी मैम ने आपको होमवर्क दिया है आपने उसे कंप्लीट किया है। तो जल्दी से बताइए कि मैम ने आपको प्रीवियस क्लास में क्या वर्क कराया था। मैम को तो पता ही नहीं है, आप बताइए जल्दी से। I know आपको पता है, आपने होमवर्क किया है ना। तो मैम ने अपनी प्रीवियस क्लास में आपको स्वर और उनसे रिलेटेड मात्राएं कराई थी और उसका असाइनमेंट भी सेंड किया था। I hope कि आपने अपना होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। तो आज हम करने वाले हैं, क्या करेंगे, आज हम अ की मात्रा बताएंगे और आपको दो अक्षर वाले शब्द करवाने वाले हैं। तो आपको पता है आपने अपने प्रीवियस क्लास में दो अक्षर वाले शब्द किए हैं किए हैं ना। तो चलिए हम स्टार्ट करें। उसके लिए आपको क्या करना है, अपनी बुक ओपन करनी है। बुक में पेज नंबर सिक्स और पेज नंबर सेवन। अब आप ये सोचेंगे कि मैम तो आपको दो अक्षर वाले शब्द करवा रही हैं, लेकिन उससे ऊपर ये अ की मात्रा यहाँ पर क्यों लिखी है, तो मैम उसे भी आपको एक्सप्लेन करेंगी। आप जैसे कि यहाँ पर पढ़ सकते हैं, अ की कोई मात्रा नहीं होती है। अ क्या है? स्वर है, उसकी कोई मात्रा नहीं होती है। किसी भी वर्ण को बोलते समय अ की ध्वनि उत्पन्न होती है, जैसे क, ख, ग, घ। अब आप व्यंजन बोलेंगे, जैसे आपने बोला क, तो जैसे हम क बोलते हैं, क के साथ हमें लास्ट में अ वाला साउंड भी आता है ना। हमने ख बोला तो ख के साथ भी अ वाला साउंड आ रहा है, तो इसलिए अ की मात्रा कोई नहीं होती है। अब आपको इनको बोलकर इनका अभ्यास करना है। ये आपने पहले भी आपने रीड किया हुआ है, आपने पढ़ा है प्रीवियस क्लास में। क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ट, ठ, ड, ढ, त, थ, द, ध, न। तो जैसे मैम ने न बोला, न के साथ आपको अ वाला साउंड आ रहा है ना। प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह, श, त्र, ज्ञ एंड श्र। ओके, अब हम रिवाइज करेंगे दो अक्षर वाले शब्द। दो अक्षर वाले शब्द क्या होते हैं? It means दो अक्षर से मिलकर बनते हैं। जैसे मैम ने बोला क, अब आपको पता चल रहा है एक ही अक्षर है, क के साथ मैम ने एक और अक्षर ऐड कर दिया र, तो इन दोनों को मिलाकर कौन सा शब्द बना है? क, र, कर। तो वैसे ही ये दो अक्षर वाले शब्द हैं। जैसे यहाँ पर आप पिक्चर देख रहे हैं, ये कौन सा पिक्चर है? इसमें आपको बहुत सारे फल नजर आ रहे हैं, तो ये क्या है? फल। अब हम फल बोलते हैं तो फल में हमें क्या पता चल रहा है, कितने अक्षर हैं? दो अक्षर हैं, फ और ल।
तो फ ल, हमने इनको जोड़ा तो ये कौन सा अक्षर, कौन सा शब्द बन गया है? फल। फ ल फल। ब स बस। घ र घर। ख त खत। न ल, अब इनको मिला दीजिए, ज्वाइन कीजिए। न ल नल। ध न धन। Very good. I hope कि आप भी सब मैम के साथ साथ बोल रहे हैं। अब नीचे देखो, आपको लिखने का प्रयास करना है, तो ये आपने प्रीवियस क्लास में करा है तो इसलिए आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी और मैम भी आपके साथ आपकी हेल्प करेंगी। ओके। ख त खत, थ न थन, घर घर, नट नट, धन धन। धन किसे कहते हैं पता है आपको? मनी। आपको पॉकेट मनी मिलती है ना। जल जल, जल it means water. उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ शब्द दिए हुए हैं जिन्हें आपको पढ़ना है, लेकिन आप ये शब्द घर पर रीड करेंगे, ये मैम यहाँ पर नहीं कराएंगे। ओके, ये आपका होमवर्क है, आपको इन्हें घर पर रीड करना है। अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप मैम की हेल्प ले सकते हैं। ओके, फिर हमें यहाँ पर करना है, आप अपनी मम्मा की भी हेल्प ले सकते हैं, आपकी मम्मा आपकी हेल्प करेंगी इन अक्षर को, इन शब्दों को पढ़ने के लिए। दो अक्षर वाले शब्दों से बने वाक्य। पहले हमने शब्द पढ़े, अब हम शब्दों को जोड़कर वाक्य बनाएंगे। ओके, जैसे अगर मैम ने सिर्फ फल बोला तो ये सिर्फ फल अगर मैम बोलेंगी तो ये क्या है? शब्द है। लेकिन अगर मैम बोलती है फल चक तो ये पूरी लाइन बन गई। तो फल चक, इससे हमें क्या पता चल रहा है कि हमें फल खाने के लिए कहा जा रहा है, तो ये क्या है? वाक्य। फल चक, खत पढ़, जग भर। अब आप नीचे देखेंगे, यश उठ अब चल। आपको पता है जब हमारा वाक्य खत्म हो जाता है, फिनिश हो जाता है, तो हम लास्ट में ये लगाते हैं। इसे क्या कहते हैं बताइए? अगर आपने प्रीवियस क्लास में लर्न किया है जल्दी से बताइए। इसे हम कहते हैं पूर्ण विराम। उस बस पर चढ़, घर पर चल।
लव डर मत, उठ कर मठ तक चल, सच सच कह, हट मत कर। हट मतलब जिद न मत कर। ओके, जैसे आप अपनी मम्मा से जिद करते हो कि आपको ये चाहिए चाहिए चाहिए, तो हट मत कर, इसका मतलब है कि जिद नहीं करनी है। आपको पता चल गया? अब आपको घर पर क्या करना है, मैम ने आपको बताया, ये आपको अपनी मम्मा की हेल्प से घर पर रीड करने हैं और मैम आपको दो अक्षर वाले शब्द से रिलेटेड असाइनमेंट भेजेगी जो आपको अपने घर पर कंप्लीट करना है। ओके, और अपनी नेक्स्ट क्लास में मैम आपको तीन अक्षर वाले शब्द पेज नंबर एट करवाएंगी। तो I hope कि आपको आज की क्लास में मजा आया है, आपने लर्न भी किया है, रिवाइज किया है बहुत कुछ। तो चलिए, take care, good bye and God bless you.